संस्कृत के महाकवि बाणभट्ट का जीवन परिचय। बाणभट्ट का जन्म सातवीं शताब्दी के संस्कृत गद्यकार और कवि थे। वह राजा हर्षवर्धन के आस्थान कवि थे। उनके दो प्रमुख ग्रंथ हैं, हर्षचरितम तथा कादम्बरी। हर्षचरितम राजा हर्षवर्धन का जीवन चरित्र है और कादम्बरी विश्व का पहला उपन्यास। कादम्बरी पूर्ण होने से पहले ही बाणभट्ट का देहांत हो गया और इसे उनके पुत्र पुलिनभट्ट ने पूरा किया। दोनों ग्रंथ संस्कृत साहित्य के महत्वपूर्ण ग्रंथ माने जाते हैं। बाण संस्कृत के कुछ गिने चुने लेखकों में से एक है जिनके जीवन एवं काल के विषय में निश्चित रूप से ज्ञात है। कादम्बरी की भूमिका में तथा हर्षचरितम के प्रथम दो उच्छ्वासों में बाण ने अपने वंश के संबंध में विस्तार पूर्वक सूचना दी है। कादम्बरी और हर्षचरितम के अतिरिक्त कई दूसरी रचनाएं भी बाण की मानी जाती हैं। उनमें से मार्कंडेय पुराण के देवी महात्म्य पर आधारित दुर्गा का स्तोत्र चंडी शतक है। प्रायः एक नाटक पार्वती परिणय भी बाण द्वारा रचित माना जाता है, परंतु वस्तुतः इसका लेखक कोई पश्चादवर्ती वामन भट्ट बाण है। बाण के पिता का नाम चित्रभानु था। बाण के शैशवकाल में ही उनकी माता राज्यदेवी की मृत्यु हो गई। उनका पालन पोषण उनके पिता के द्वारा ही हुआ। बाण अभी चौदह वर्ष के ही थे कि उनके पिता उनके लिए काफी संपत्ति छोड़कर चल बसे। महाकवि बाणभट्ट की रचनाएं: एक हर्षचरितम, दो कादम्बरी।